स्वाद नहीं, सेहत के लिए भी पापड़ खाना फ़ायदेमंद। पापड़ हमारे पारंपरिक भोजन का हिस्सा है। पहले शादी विवाह में पापड़ को खाने में ज़रूर शामिल किया जाता था। हालाँकि अब यह परंपरा थोड़ी कम होती जा रही है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो प्रतिदिन खाना खाने के साथ पापड़ खाने के शौकीन होते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पापड़ स्वाद के साथ सेहत के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। हमारे देश के ज़्यादातर हिस्सों में भोजन के साथ पापड़ खाए जाने की परंपरा है, लेकिन सबसे अधिक पापड़ खाने की चलन राजस्थान में है। हालाँकि देश में सबसे अधिक पसंद किए जाने वाले पापड़ गुजरात राज्य के हैं। इसके अलावा देश भर में शादी विवाह और त्योहारों के अवसर पर भी पापड़ बनाए जाते हैं। उत्तर भारत में होली के समय आलू, साबूदाने आदि सहित कई प्रकार के पापड़ बनाए जाते हैं। इसके अलावा कई लोग व्रत में भी पापड़ खाते हैं। आइए पापड़ के लाभ भी जानते हैं। पाचन सही करता है पापड़। जी हाँ, पापड़ को भोजन करने के अंत में खाया जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पापड़ सुपाच्य होता है और जब हम बहुत अधिक गरिष्ठ भोजन, हाई कैलोरी फ़ूड या बहुत तला भुना और मसालेदार भोजन करते हैं तो पापड़ उस भोजन को पचाने में हमारे पाचन तंत्र की सहायता करता है। गुड़ और स्वाद का मिश्रण। आमतौर पर पापड़ मूंग दाल और उड़द दाल की बनाए जाते हैं। इन दाल को रात भर पानी में भिगोकर और महीने पीसकर पापड़ तैयार करने की पुरानी परंपरा है। इसके अलावा आलू, साबूदाने और कई जगहों पर चावल के भी पापड़ बनाए जाते हैं। पापड़ को बनाते समय इनमें अजवाइन, काली मिर्च का पाउडर और हल्का नमक मिलाया जाता है। ये तीनों चीज़ें पापड़ का स्वाद बढ़ाने के साथ ही इसमें वृद्धि भी करती हैं। इसके प्रकार और प्रभाव। आज के समय में पापड़ केवल सेहत के लिए नहीं बल्कि स्वाद पर भी पूरा ध्यान दिया जाने लगा है। इसलिए सिर्फ़ लाल मिर्च के पापड़, जीरा पापड़, अजवाइन पापड़, लौंग पापड़ आदि भी मार्केट में उपलब्ध है। अगर लाल मिर्च के पापड़ को अलग कर दिया जाए तो ज़्यादातर पापड़ सेहत को सुधारने का काम करती हैं और भोजन को पचाने में सहायता करते हैं। भोजन के बाद खाने का चलन। जिन मसालों का यहाँ ज़िक्र किया गया है, वो मुख्य रूप से पापड़ में फ्लेवर ऐड करने का काम करते हैं। लेकिन पापड़ उड़द की दाल, मसूर की दाल, मूंग धुली दाल और चना दाल से तैयार किए जाते हैं। इनमें मूंग धुली दाल से तैयार पापड़ को सबसे अधिक सुपाच्य माना जाता है। नियमित रूप से इसका सेवन करना हो तो इसे तलने के बजाय भूनकर खाना चाहिए। धन्यवाद।